ये महाराष्ट्र का वड़ा पाव तो आप लोगों ने इतना फेमस कर दिया, वड़ा पाव ज़्यादा कम फेमस हुआ है, वड़ा पाव वाली ज़्यादा फेमस हुआ है। तो और एक महाराष्ट्र का जो टिपिकल मिलता है वो है ulta vada pav. एक्चुअली उसे ulta vada pav नहीं बोलते, उसे पाव वड़ा बोलते हैं। पाव वड़ा nashik में काफ़ी फेमस होता है, बहुत मस्त बनता है, क्रिस्पी बनता है, लबा चौथड़ बनता है, मतलब मस्त बनता है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, 200 ग्राम बेसन लेना है। इसमें आप सोडा 2 से 3 चम्मच नहीं, 2 से 3 चुटकी है बे <laughs> नमक डाल दीजिएगा स्वाद के अनुसार। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है, इसको अच्छी तरह फेटाई करनी है, अच्छी तरह आपको फेंटना है, मतलब इसको फ्लफी कर लेना है आपको। और हाँ, एक चीज़ रह गई है, अजवाइन। अजवाइन भी आपको चौथाई चम्मच इसमें डाल देना है, मैं भूल गया था तो इसलिए मैं अब डाल रहा हूँ। अजवाइन डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। और इसका जो बैट, ये जो इसका घोल रहेगा वो ज़्यादा मतलब थिक भी नहीं रहेगा और ज़्यादा ढीला भी नहीं रहेगा। आप देख सकते हैं ये कैसा है, आप देखिए बहुत ज़्यादा थिक मत कीजिएगा, अच्छा नहीं लगेगा, ऐसा ही होना चाहिए। अब इसको 10 मिनट के लिए सुस्ताने देंगे, तब तक के लिए एक ग्लास ले लेंगे। मेरे पास खलबत्ता नहीं है तो मैंने ग्लास लिया है। इसमें आधा इंच अदरक, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, साथ ही साथ हरी मिर्च 7 से 8 मैंने इसमें डाल दी है। उसके बाद हरा धनिया आपको इसमें डाल देना है, मुट्ठा थोड़ा सा डाल देना है। और फिर आपको इसको ऐसे क्रश कर लेना है, खलबत्ता से घपाघप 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 इसको कूचना है, ठीक है। इसका कुचड़ हो गया है, देख लीजिए कैसे कुचा गया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, बॉयल आलू लेना है, तीन बॉयल आलू लिए हैं, इसमें नमक डाल देना है और ये जो मसाला हमने बनाया था सारा डाल देना और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा इसका ज़बरदस्त टेस्ट आता है ना, आप बोलोगे कि यार इसको छोड़ो पहले हम इसी को ठूंस लेते हैं, ऐसा टेस्ट आएगा। तो अच्छी तरह इसको मिला लीजिएगा। अगर आप तड़का वगैरह लगाना चाहते हैं थोड़ा सा गर्म करके तेल डाल दीजिएगा, वही तड़का हो जाएगा, लेकिन ये बेस्ट है ऐसा। हम्म? अब पाव लेना है, पाव के बीचों बीच आपको उंगली घुसेड़नी है। मैंने 2 उंगली घुसेड़ी है, आप एक डाल लीजिएगा। पाव पे निर्भर है कि कितनी उंगली वो सह सकता है। तो मैंने 2 उंगली घुसेड़ के और इसके अंदर घपा घप घपा घप मैंने आलू भी घुसेड़ दिया और इसको अच्छी तरह भर दिया। आर पार मत घुसेड़ देना उंगली को, ठीक है। फिर इसको आपको अच्छी तरह से डिप करना है इस घोल में, और फिर घोल में ऐसे अच्छी तरह डिप करने के बाद ऐसे उठाना है ऊपर की तरफ ताकि अच्छे सेट हो जाए। फ्लेम हाई रखना है, बस 5 सेकंड तक ऐसे आपको रखना है, फिर आपको ऐसे को फ्लिप कर देना है। फ्लिप करने के बाद दूसरा, अगर आपके कढ़ाई में दूसरा आता है तब डालिएगा। 5 सेकंड तक रखना है, फिर से इसको फ्लिप करना है। ऐसे ही आपको फ्लिप करके फिर रखना है, ऐसा नहीं कि रखते चले रखते चले, ऐसा कुछ नहीं है। अलट पलट के आप इसको पकाइएगा जब तक ये क्रिस्प करारा और इसका रंगत ना बदल जाए। जैसे इसकी रंगत बदल चुकी है, फिर कुछ नहीं करना, चटनी और यहाँ महाराष्ट्र में तो हरी मिर्च देते हैं, उसको फ्राई करके उसके ऊपर नमक लगा के बहुत गजब लगता है खाने में। तो फिलहाल हम महाराष्ट्र के हिसाब से चलेंगे, सॉस वगैरह मत लेना, हरी मिर्च फ्राई कर लेना, थोड़ा नमक डाल के और फिर ठूसना, गजब की बनती है। मेरे मुंह में पानी आ गया। कल फिर मिलता हूँ एक नया वीडियो के साथ। Thank you so much watching, bye bye, take care.